इस बार जितने बच्चे लेट हुए हैं उनके लिए एक स्पेशली बैच मैंने लॉन्च कर दिया है और हर एक सब्जेक्ट के लिए आपको एनरोल करना चाहते हो तो कर सकते हो, नहीं करना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं, आप यूट्यूब पे पढ़िए। अगर आप यूट्यूब पे भी नहीं पढ़ रहे, सिर्फ आप इस वीडियो से इंफॉर्मेशन, तो जहां भी पढ़ रहे हैं वहां से आप जरूर पढ़िए। अब की बार Semester 5 बहुत भारी पड़ने वाला है आपके ऊपर। हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आपने बिल्कुल सही थंबनेल देखा कि अब पास होना थोड़ा सा मुश्किल हो चुका है और आज की वीडियो में ये Semester 5 के लिए है, चाहे बच्चा bcom प्रोग्राम का हो, ऑनर्स का हो और किसी और, वैसे तो स्पेशली DU के अकॉर्डिंग मैं चल रहा हूँ, लेकिन अदर यूनिवर्सिटी का कोई बच्चा हो, उनका ये सब्जेक्ट है तो वो इसको फॉलो कर सकते हैं। तो सर इसके अंदर आपके सब्जेक्ट्स की बात करें तो प्रोग्राम और ऑनर्स में कुछ कोर सब्जेक्ट हैं और कोर सब्जेक्ट अब मुझे नहीं समझाना कि क्या होता है, आप सभी बच्चे को पता है कि ये सब्जेक्ट तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, चाहे स्टूडेंट रेगुलर का हो, प्रोग्राम का हो, चाहे एनसी वेब का हो। तो आपका जो एक सब्जेक्ट है इनकम टैक्स, दूसरा है मैनेजमेंट अकाउंट, तीसरा है बिजनेस इकोनॉमिक्स। तो अगर मैं इनकम टैक्स की बात करूं तो बुक का बता देता हूं, बहुत बच्चे बुक के बारे में पूछ रहे थे, तो इनकम टैक्स है डॉक्टर गिरीश आहूजा और एक और राइटर है इनके टैक्समैन के, वी के सिंघानिया। तो उनकी बुक जनरली देखा जाए एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से तो आपका आ, इतना इंपॉर्टेंट नहीं मैं बोलूंगा, क्योंकि उसके अंदर बहुत हाई रेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और जो गिरीश आहूजा की बुक है वो बिल्कुल एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल सटीक होता है, इसी पैटर्न पे हमारा एग्जाम आता है, इसलिए मैंने बताया। मैनेजमेंट अकाउंट का भी न्यू बुक आ चुका है, that is M N Arora. Arora. अगर हम मैनेजमेंट अकाउंट की बोलें तो इसकी भी बुक आ चुकी है और बुक का नाम क्या है, मेरे पास बुक अवेलेबल नहीं, नहीं तो फ्रंट पेज में दिखा देता हूं। इनकम टैक्स की बुक जो है आपको एकदम नई बुक लेना है और उस बुक के ऊपर ये जरूर देख लेना, असेसमेंट ईयर लिखा होगा ए वाई 2024 और 25 जरूर लिखा होगा। हाँ, मैनेजमेंट अकाउंट की बुक आप पुरानी भी ले सकते हो, लेकिन मैं आप सभी को बोलूंगा क्योंकि पहली बार ये सब्जेक्ट्स आप ही पढ़ोगे तो नई बुक लेना बेटर रहेगा, ठीक है। बिजनेस इकोनॉमिक्स की अभी किसी राइटर ने अभी बुक्स निकाली नहीं है, आ, हो सकता है निकाल दियो, मैंने अभी गो थ्रू नहीं किया है, तो ये पेंडिंग है। Same book M N Arora और गिरीश आहूजा, सेम बुक आपका bcom ऑनर्स के लिए भी रहने वाला है। और मजे की बात, इस बार प्रोग्राम और ऑनर्स के लिए अलग-अलग बुक नहीं बनाया गया, दोनों के लिए एक कॉमन बुक बना दी गई है। ऐसा नहीं कि सर ऑनर्स वाले कौन से लेंगे, प्रोग्राम वाले कौन से लेंगे। ये तो थे आपके कोर सब्जेक्ट्स के बुक। कॉलेजेस आपके ओपन हो चुके हैं, सब्जेक्ट्स वगैरह आपको अलॉट हो चुके होंगे। sol वाले बच्चों के लिए स्पेशली कहना चाहूंगा कि आप डिले मत करना, नहीं तो ये तो मान के चलो आप एक भी सब्जेक्ट, क्योंकि Semester 5 में अगर आप एक भी सब्जेक्ट में फेल होते हो तो आपका पूरा साल बर्बाद होगा ही होगा, क्योंकि वो फिर अगले साल होगा।
हमारे पास सेमेस्टर वन के अंदर थोड़ा सा बैकअप रहता है, वन में नहीं हुआ तो तीन में दे देंगे, तीन में नहीं हुआ तो पांच में दे देंगे, पांच में नहीं हुआ तो फिर सात में कहाँ दोगे आप। और बहुत सारे बच्चों के मन में है चार साल का कॉलेज जी तीन साल का ही कॉलेज है, चार साल की कॉलेज वो सिर्फ और सिर्फ बेकार की चीजें हैं, वो मैं किसी और वीडियो में डिस्कस कर लूंगा है क्या एक्चुअल चीज। और मैं सब्जेक्ट्स की बात करूं तो सर इनकम टैक्स, चूंकि टैक्स के दो स्लैब रेट है उसकी वजह से आपको डबल मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत बड़ा इनकम टैक्स का सिलेबस। जैसे कॉर्पोरेट अकाउंट का मैं बोलता था भैया खत्म हो जाए वही बहुत है, ऐसे इनकम टैक्स का बोलूंगा बहुत बड़ा है। कॉर्पोरेट अकाउंट आपने झेला है उससे बहुत बड़ा है ये। आप मैनेजमेंट अकाउंट के चैप्टर्स कम है लेकिन एक एक चैप्टर में काफी टाइम लगता है। मैंने अभी स्टार्ट किया था बैच जुलाई में, आ, जुलाई या जून में स्टार्ट किया था, जून में अभी तक एक चैप्टर खत्म नहीं हुआ, एक चैप्टर डेढ़ डेढ़ महीने खींच रहा है क्योंकि वहां पे सारे क्वेश्चंस करवाए जा रहे हैं आपको। बिजनेस इकोनॉमिक्स थ्योरेटिकल है आपका, उसकी क्लासेस भी चल रही हैं, जिन बच्चे को क्लासेस अगर लेनी हो तो ले सकता है, और यूट्यूब पे भी वीडियो उसके अकॉर्डिंग डाली जा रही है जैसे जैसे शेड्यूल होता है। क्योंकि आप एक बात को समझिएगा, बच्चे कहते हैं सर यूट्यूब पे आप वीडियो ही नहीं डाल रहे हैं, तो वीडियो को एडिट करने में बहुत लंबा प्रोसेस होता है, उसके लिए हमारा इतना बड़ा टीम नहीं और इतना बड़ा स्टाफ नहीं या इतना बड़ा मैंने सिस्टम हाई ग्रेड नहीं ले रखा कि जिसके अंदर मैं वीडियो को डालूं और क्विकली रेंडर हो जाए। एक वीडियो को रेंडर करने में तीन घंटे चार घंटे भी लग जाते हैं। जब जो रेंडरिंग करता होगा उनको पता होगा, जब तीन चार घंटे एक वीडियो को रेंडर करने में लगता है तो डेली के हम दो से तीन वीडियो ही कर पाते हैं। तो एक दिन हम ऐसा करते हैं सेमेस्टर तीन को भी डाल देते हैं, फिर सेमेस्टर वन का भी डालते हैं, फिर एक दिन Semester 5, तो इस वजह से डिले रहता है। और हम यूट्यूब पे कोशिश करते हैं, क्योंकि आप सभी बच्चे जो यूट्यूब पे हैं ज़्यादातर बच्चे बोलते हैं सर कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट डालिए, तो हम कोशिश करते हैं कॉन्सेप्ट डाल दें। प्रैक्टिस क्वेश्चन हम ज़्यादा नहीं डालते यूट्यूब पे, क्योंकि बच्चे बोलते हैं सर कितनी लंबी क्लासेस लोगे, सिर्फ यही वजह है। अब सर एक बात आई जहन में कि सर पेपर को पास होने का क्राइटेरिया जो है वो कुछ बदल गया है क्या? जी हाँ, पेपर को पास करने का क्राइटेरिया बदल गया है। आप ऐसे समझिए, जैसे फर्स्ट ईयर में आपके चौदह एग्जाम होते थे, सेमेस्टर वन के आपके साथ और सेमेस्टर टू के साथ। पहले क्या था, इस चौदह में से कोई भी सात पेपर पास कर लो, कोई भी सात पेपर पास कर लो, आपको सेकंड सेमेस्टर में प्रमोट कर दिया जाएगा। मतलब आप सेकंड सेमेस्टर में जाइए, अगर फर्स्ट का रह गया तो तीन के साथ दे दीजिएगा, टू का रह गया तो चार के साथ दे दीजिएगा। लेकिन DU ने प्रपोजल देखा ग्रेड सिस्टम के अकॉर्डिंग, ये देखा कि भाई अब जो आपके एग्जाम्स होंगे वो चौदह ही होंगे Semester 5 के अंदर, लेकिन अब मैं सेमेस्टर वन का मैंने एग्जाम्पल लिया है, अब मैं टू का अगर आप बोलोगे तो मैं टू का ले लूंगा। जैसे कि मान लो कुछ बच्चे टू का सोच रहे होंगे सर वन तो हम पास कर चुके हैं, तो मैं ये लो आपके लिए मैं टू की बात कर लेता हूं, टू की बात कर लेता हूं और सेकेंड ईयर, क्योंकि अभी रिसेंटली आपने सेकेंड ईयर का एग्जाम दिए हैं।
रिसेंटली सेकेंड ईयर का एग्जाम दिए हैं। अब कुछ बच्चों के मेरे पास स्पेशली कॉल भी आए कि सर हम थर्ड ईयर में जाएंगे या नहीं जाएंगे, तो पहले का छोड़ते हैं, अब जो थर्ड ईयर में जाने के लिए कि Semester 5 में तभी जा पाओगे आप जब क्या करोगे आप, ये इसमें से कोई भी 9 एग्जाम पास करोगे, मतलब मान लेते हैं 5 इसमें से, 4 इसमें से, या 4 इसमें से, 5 इसमें से, या 7 इसमें से, 2 इसमें से, कोई भी नो करोगे तो सेकंड ईयर में आप पहुंच जाओगे। इसका मतलब ये नहीं कि बाकी के एग्जाम नहीं देने, हाँ आपकी ईआर रहेगी और आपको वो आगे क्लियर करना पड़ेगा। जिसने 14 पेपर दे दिया उसकी कोई ईआर नहीं आएगी, पास हो गए तो। अगर आप इसमें से सिर्फ और सिर्फ मान लो 5 ही 7 पेपर पास होते हो तो पूरे पेपर पास नहीं करे तो आपको फेल कर दिया जाएगा और आप अगले सेमेस्टर में पहुंचोगे ही नहीं थर्ड ईयर में, और आपको ये एंटायर एग्जाम शुरू से आपको तैयारी करना पड़ेगा। फेल और ईआर में क्या फर्क है? फेल के अंदर ये है कि आपको पहला एक जो पेपर में पास थे अब दोबारा देना है। ईआर में जिस पेपर में आप पास हो गए थे उसको छोड़ करके बाकी जिसमें नहीं पास हो पाए थे सिर्फ अकेला वो पेपर देना है, तो ये फर्क हो जाता है। तो यहां पे आपका पहले 50% यानी 7 एग्जाम था, अब उसको बढ़ा के 63% क्राइटेरिया कर दिया गया है, जो कि मैं बोलूंगा कि भैया Semester 5 वाले बच्चों के लिए बहुत टफ, एक टफ यहाँ पे रहने वाला है चैलेंज एक तरीके से। और अब आपको वैसे भी आपके लिए तो एक पेपर भी अगर आपका रहता है Semester 5 तो आपका एक साल बर्बाद, यानी फेल ही समझ लो वो। तो ये आपके ऊपर 63 का तो कोई मतलब नहीं बनता। इससे पहले वाले, हाँ, जो आपने सेकेंड ईयर का पेपर दिया वहां एक डर बना हुआ है बच्चों के मन में, जो क्वेरी आ रही है बच्चों की। तो ये था हमारा पेपर पास होने का क्राइटेरिया। इसके बाद मैंने सब्जेक्ट्स का भी बता दिया, बुक्स का भी बता दिया। टेन ईयर 15 अगस्त के बाद सभी सब्जेक्ट्स के आ जाएंगे, जिसमें आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। हाँ सर, अब आगे बात करते हैं सर, और कुछ बताइए सर। और कुछ काफी सारे बच्चे कह रहे थे कि बच्चे लेट हो गए काफी। अगर मैं आपके बताऊं तो अगस्त के अंदर, अगस्त के अंदर आपके पास सिर्फ 20 दिन है, सितंबर के अंदर आपके पास 30 दिन है, अक्टूबर के अंदर आपके पास 31 दिन है, नवंबर के अंदर आपके पास 30 दिन है। टोटल मिला के देखें तो 90 और 20, 110, 111 ये दिन बचे हैं आपके पास, जो कि इनकम टैक्स के लिए बहुत, अगर मैं ढाई ढाई घंटे की क्लासेस लूंगा तब जाके यहाँ पे कंप्लीट होगा। अगर मैं एक घंटे की क्लास अगर आप सोच के बैठे हो सर एक एक घंटे में हम निपटा लेंगे तो नहीं। इनकम टैक्स की अकेले की अगर मैं क्लास का टाइमिंग आपको बताऊं तो कितने घंटे लग जाएंगे इसमें, कम से कम 70 घंटे तो लगेंगे ही लगेंगे। 70 मैंने तो कम ही बोला, 70 से 80 घंटे के बीच में जाएगा ये पूरी क्लासेस। मैनेजमेंट अकाउंट का कम से कम 40 से 50 घंटे लग जाएंगे।
तो आवर बेसिस पे भी आप सोचोगे कि करेंगे तो वो दिक्कत हो जाएगी बाद में आपको। तो जो बच्चे अभी तक नहीं क्लासेस ले रहे थे तो अलर्ट हो जाइए, डोंट वेस्ट योर टाइम। आप टाइम को ध्यान में रखकर अभी से तैयारी चालू करिए, नहीं तो आगे चल के bcom नहीं होगा तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी आपको, बड़ी प्रॉब्लम होगी। क्योंकि हमारे एक नेचर रहता है कि यार bcom तो हो जाएगा, लेकिन वो नहीं है, आपके बहुत सारे प्रमोशंस रुक जाएंगे, आपको जॉब नहीं मिलेगा, बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा bcom की वजह से अगर नहीं हो गए तो। तो अगर बाहर कहीं किसी जाने का प्लान है या फिर कोई और अच्छे कोर्सेज, तो bcom तो करना पड़ेगा। तो यूट्यूब पे वीडियो आ रही है, तो बहुत सारे लेट कमर्स बच्चों का ये था कि सर एक हम कैसे तैयारी करें, उस पर एक वीडियो और एक सिस्टमेटिक हमारे लिए बैच, तो उनके लिए एक बैच लेके आए लेट कमर्स के नाम से। लेट जो हो गए कमर, जो जितने भी लेट हो गए स्टूडेंट, तो फ्रेश बैच हमने एक लॉन्च कर दिया है और इसको फ्रीडम 15 अगस्त के अकॉर्डिंगली 6 से 7 दिन सेल चलाएंगे। और वैसे इसका प्राइस रखा है हमने 650, लेकिन ये 15 अगस्त के टाइम पे सिर्फ आपको ये दिया जाएगा मात्र 425, और इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं देना। ये पूरे के पूरे सेमेस्टर की फीस एक सब्जेक्ट की रहने वाली है और हर एक सब्जेक्ट के लिए आपको एनरोल करना चाहते हो तो कर सकते हो, नहीं करना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं, आप यूट्यूब पे पढ़िए। अगर आप यूट्यूब पे भी नहीं पढ़ रहे, सिर्फ आप इस वीडियो से इंफॉर्मेशन, तो जहां भी पढ़ रहे हैं वहां से आप जरूर पढ़िए, क्योंकि सेमेस्टर अब की बार Semester 5 बहुत भारी पड़ने वाला है आपके ऊपर। बुक्स के लिए मैं अलग से लिंक और वीडियो बना दूंगा, ये वाली बुक्स लेनी है, नियर बाई शॉप पे मिलता है तो आप वहां से जाके ले सकते हैं। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। इस बार जितने बच्चे लेट हुए हैं उनके लिए एक स्पेशली बैच मैंने लॉन्च कर दिया है और सारे शेड्यूल्स बैच के अंदर डाल दिए गए हैं, वही लाइव क्लास, वही डाउट सेशन, सारी चीजें होने वाला है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, don't be late, thank you so much. अगली वीडियो में मैं बुक्स के ऊपर सारे लिंक्स बना दूंगा।